हेलो आल अफ यू इस वीडियो में हम प्राइमरी टीचर का स्लेबस जो कि जनरल मैथ है वो डिसकस करेंगे और आपको जैसे पता है कि कि इस बार का प्राइमरी टीचर का तो मैं आपको दिखा देता हूं कि जनरल मैस में क्या क्या आएगा और इस वीडियो में टॉपिक डिसकस करूँगा जो कि मेंस्यूरेशन का टॉपिक होगा तो मैं पहले आपको सब्सक्राइब तो मैं आपको पहले ग्हमत मैंस से कुछ इने तरिता हम कि जैसे की अगया पहलए है है जैसे आप और जैसे कि हैं जैसा कुँछा याँ पर जैनरल मैस में काफ़ी जादर टौपिक्स कि रिक्ए है न Els इस्टिम वार्ट सब्सक्राइलिफ यूज इस इंपवन स्याइव प्रॉपोर्शन है वर्गन टाइम प्रॉफिट एंड लॉस्टी एंडिस्टेंस लीनियर एक्वेशन कॉलिटिक एक्वेशन वर रिलेटेड प्रॉब्लम से पोलिनोमियल से बेजिक आफ एलजेब्र है जमेट्री भी काफी देर हैं मैं एंगल वर्टेक्स आम यह सारी जितन सब्सक्राइब करें लिए प्राइमरी टीचर का स्लेबस जो कि इसमें चार चीज का दे रखा है ऑजार चीज है इसमें कोई लेंग्वेज जैसे कि हिंदी और इंगलिपा है चनल सइंस मैस साइंस और चनल मैस और कर एनवर्मेंटल साइंस एक है तो मैं इस वीडियो में आ एरिया से रिलेटेड है उके उसके बाद यह सारे हमारे 2D सेफ में आ जाएंगे ठीक है टू-डाइमेंशनल में उसके बाद इन्होंने 3D में भी दे रखें थ्री डाइमेंशनल में जैसे 3D में एक क्योब्प यूब्प उनके वोल्लम मेजर मेंड करने के लिए ठीक है इस सरफेस इरिया क्यूब्प शिलंडर के तो इस वीडियो में मैं तो इस्टार्ट करते हैं मेंसुरेशन तो इससे हिंदी में बोलते हैं च्छेत्रमिती अब मैं इसमें आपको कुछ फीगर्स लोगा टूडीफीगर्स ठीक है two-dimensional टू-डैमेंशनल फीगर्स का हमें के करके पैरिमेटर और एरिया डिसकस करते चलेंगे आप मेरे साथ साथ कॉपी और पैन में आप नोट करते जाएं ठीक है तो मैं सबसे पहले ले रहा हूं रेक्टेंगल ओके इसे हिंदी में आयत भी कहते हैं तो रेक्टेंगल आपका इस इस रेक्टेंगल आप नेमिंग दे दे कुछ भी A B C D अब रेक्टेंगल की क्या प्रोपर्टी होती है कि इसके जो एंगल होते हैं वो कुछ इस तरीके से 90-90 डिग्री पर होते हैं ठीक है और जो अपोजिट साइट से है सबोज यह सीडी और यह अपोजिट उसके कौन से A B यह क्या होती है इक्वल होती है तो यह रेक्टेंग तो हमने यह लेंद लिए और यह ब्रेथ लिए ठीक है लेंथ यह लंबाई ब्रेथ यह चोड़ाई तो परिमीटर क्या होता है परिमीटर आपका सिंपली परिमीटर क्या होता है अब की जितनी भी साइड है उनका सबका सम कर देंगे तो हमारा पैरिमीटर निकल जाएगा अब वह कोई भी क्लोज़ विगर हो सकती है सम फॉल साइड ऑफ एनी क्लोज़ फिगर ओके क्लोज़ फिगर होनी चाहिए आपकी कुछ इस तरीके से फिगर होगी तो आप इसका पै पैरिमीटर निकाल सकते हैं बस लेंध कैलकुलेट कर सकते हैं आधש यहा था क्येए तो कोई भी क्लोज़ फिगर होगी तो ऊसकी पैरिमीटर ईजली निकाल सकते हैं साम फॉल साइड तो इसमें कितनी साइड है एक दो तीन चार और रेंध्स यह बराबर है अब इस तो यह लेंद और ब्रेथ यह भी ब्राइट हो जाएगे हमारी इसका पेरिमेटर क्या हो जागा हमारा P is equal to P is equal to L plus L plus breath plus breath यानि कि L plus L और B plus B L plus L क्या हो गया 2L हो गया और B plus B क्या हो गया 2B हो गया इन दोनों में आप क्या करोगे टू कॉमन इसमें से और इसमें से टू कॉमन ले लोगे तो क्या बचाएगा आपका L plus B ओके तो यह इसका आगया पेरिमेटर इट मेंस आप सिंपली फीगर को देखकर आप पेरिमेटर निकाल सकते हो रटने की कोई जो रटनी है कि आप फोर्मला रट हो ठीक है कि नेक्स्ट हम ले रहे हैं नेक्स्ट में ले रहा हूं कि कि स्कॉयर कि हिंदी में बोलते हैं अब इस्कॉयर की क्या प्रोपर्टी है कि सारे साइट के आउते हैं एक दुसरे के बराबर होती है इसमें भी एंगल के आउते हैं आप अब कोई भी नेमिंग दे सकते हो E F G H All Sides are Equal यानि कि मैं सबको Side A मान रहा हूँ आप कुछ भी Variables Use कर सकते हो A की जगे B B C C या जो मर्जे आपका जो मन करें वो Use कर सकते हो तो यहाँ पर A होगा यह A ठीक है तो Perimeter क्या बताया था मैंने Sum of All Sides तो इसका Perimeter क्या हो जाएगा आपका इसका Perimeter क्या हो जाएगा Perimeter is equal to Sum of All Sides यानि कि कितनी साइट है 4 है 4 साइट तो A Plus A Plus A तो कितने 4 हो गया आपके 4 इंटू A यानि कि 4 A या 4 इंटू आप साइट भी बोल सकते हो ठीक है तो यह इसका Perimeter हो जाएगा ठीक है Next मैंने इसमें आपको Area नहीं बताया था इसका तो Area भी डिसक्स कर लेते हैं Area Area simply आपको क्या होता है Length Multiply VRA Th Breath तो Length इंटू Breath आपको क्या होता है Area of Rectangle इसका Area क्या हो जाएगा Area of Square Area of Square हो जाएगा Side Multiply Side Side Multiply Side is equal to Side क्या है A है फिर से A यानि A into A A square यहाँ पर आप exponent का rule लगा सकते हो यानि कि Base सेम है यानि इसकी Power 1 इसकी Power 1 ठीक है तो हमारा exponent का formula क्या कहता है कि अगर Base सेम हो यानि कि A into A हो और इसका Power अलग-अलग हो तो अगर Base सेम होता है तो क्या होती है Power Adds हो जाती है तहाँ पर Base सेम है इसकी Power 1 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 इसकी बन गए A square तो यह होगे Area of Square ठीक है एक चीज ओर हो रहे है इसमें Rectangle का Diagonal अगर आपको आ गया है ठीक है तो अगर बोल दिया जाए कि Rectangle में ऐसा कॉन सा चीज होगा जो की सबसे बड़ी चीज हम रख सकते हैं इसके अंदर तो वह उसका Điagnal होगा सबसे लॉंगेस्ट आपका क्या होगा साइड हो जागा तो डाइगनल क्या से कल्कुलेट करोगे इसका मा लेंगे डाइगनल डी तो डाइगनल के लिए आपका यूज करोगे डी इकोल टू इसमें आप लगाओ कि पीजीटी थेहरम विगोज यह क्या है डी सीदी एक इस अदियी एक डी यानिडेकनल का मालव क्या इसको अगया तो यह एक उफिर सिफसे ही घंदी खिर बेस यह तरी के से लैंद्प रेंद्फ हुग है इसंक़् कई रहें कर दो टो तो डी यहां से स्हूर्ट अंड यहोगा तो यह एक तरी के सा जाग ये अन्ड एक बख भींगों कर दिया। तो इसका डागनल ऑभाको सब्खोन सुझनी कारएयगा… सब्सक्द में नहीं लाओग लख़ए में नरा भी आंप दीजिद का ऍवल इसक्वायर यहां okay प्लस पर्पेंडिकलोर की लिएंगा की एक स्केस्वाइर के महीं की एक स्क्वायर kay फिर ऐथ को ओके अब आपको दिखर मुए हो प्लिए टूजा क्रें है खानियर टोसले, आप घ्रच डायगें ऐलगे करें 10 अब कि यह आपका बेस और यह होता है परपेंडिकुलर तो एक राइट एंगल ट्राइंगल राइट एंगल एडवी तो क्या होता है यूजिंग पीजिटी से हमके लिखते हैं ह्यपाटनीस का स्कार इस उक्वाल डूब बेस का स्कार प्लस टी का स्कार ओके तो यह आपको पता होना चाहिए तो आप एजली ड्यागनल किसी भी राइट अंगल ट्राइंगल में आप सॉल्व कर सकते हो ड्यागनल ओके नेक्स द इसको हिंदी में हम कहते हैं सामाना अंतर चतुर भूज ठीक है सामाना अंतर चतुर भूज ओके इट मेंस पहले लग रहा हूं ए कर देकर तो कि अंतर बिन सब्सक deer सामाँ अनगरिंगरी ऑब के गारो हाँ इसुक्त याकूं अंतर नहीं क्लुमार्वाबी नग पीजित होले ठीक है अंपने सब्सक्राइय होती हिए खेच इस तरी चूहर्ट होते हैní इस धाल होगं इस तरिके से तारो होते हैं और वो क्या करते हैं इस अबराबर होगा अधर या इंटर्शत करते हैं इस पॉंट पर ऊपोंट अधर अधर होगा वे या इसकेहिए हमाल और इसका कैसा पहुताइब जाएगा हम इसे में साइड को हुआ है चाहिए हुआ हिए अब इसमें बेस तो आपका हिन के दूसरा फिकर बना देता हूं तो आप přेश्य लोगे तो इसके लिए हीट कुछ इस तरह्य से पर्पेंडीकलर मठाने पड़ेगी तब आप ये base मानोगे अगर base ये है तो height ये होगी अगर height ये ले रहे हो तो base इसको लेना पड़ेगा तो इस दरीके से इसका area होता है base into height next figure ले रहा हूँ मैं next figure है rombas rombas को इंदीम बोलते हैं sum चतुर बुज ठीक है sum चतुर बुज तो rombas आपको आप दो तरीके से बना सकते हो एक तो ये rombas बना सकते हो आप rombas की क्या property होती है इसकी भी सारी sides क्या होते है equal होती है और इसके जो diagonals होते हैं वो 90 degree पर क्या करते है by side करते है 90-90 degree पर by side करते है ठीक है यह आपका rhombas हो गया और आप एक rhombas इस तरीके से भी बना सकते हो ये means parallelogram it is a type of parallelogram ये भी all sides क्या होंगी equal होगी इस तरीके से इसका diagonal एक दूसरे को by side करेंगे ठीक है इसमें भी सारी साइट है क्या होगी बराबर बराबर होंगी अब डाइगनल ये ओफ रोंबस एरिया ओफ रोंबस आरों बी यूएस एरिया फ्रोंबस क्या होता है इसका एक चीज़ो निकाल सकते हो इसकी साइट पता कर सकते हो ठीक है then साइड ओफ रॉम्बस देन साइड सोफ रॉम्बस एरी ओफ रॉम्बस हमारे यह हो गया हाफ अंटू टी इंटू टी टू ठीक है अगर डियागवनल दी टू गिवन हो आपको तो देन साइट्स ओफ रंबस किस तरीके से आप कैलकुलेट कर सकते हो इसली आप डाइक्ट यह फोर्मिल लगाओ गए कौन सा हाफ रूट में डीवन का स्कायर प्लस डीटू का स्कायर ओके तो यह हो गया साइट्स निकालने के लिए और यह हो गया यह जारा हूं हो ट्राइंगल ठीक है सकते हैं और है अब होड़ाइंगल ने भी हमारे टैप्स ऐफ ट्राइंगल देए लोगं कितने टाइप्स क्योंने होता artificial triangle क्या होता है वो нар Triangle जिसकी सारी side के होती है है निक्वल होती है मिंस एक क्षेसरे के बराबर यह और यह एनिक्वल होगी तो उसको हम बोलते है inclore Canal ठीक है next सिंदें आइसो स्लैस सियम्ट एंगल वह ध dengan जिसकी कि यह कंब साइड गया होते हैं इकोल निक यह और एक साइड किया होघी होगी वह अनिकाल होगी आप आप इस समय टाम को इस तरीके से में हो कर सकते हो यह यह दोनों equal हो सकते हो यह नहीं ठीक है तो यह होगा आपका इसमें एक चीज हो रहा है अगर यह opposite sides यह वाली क्या हो गया पोजिट साइट अगर equal होती है तो इनके opposite angles क्या होते हैं वो भी अंगल सी और इसका उल्टा होता है Converse होता है अगर अंगल भी और सी को लोंगे तो इसके opposite sides की को जाएंगे ठीक है तो दोनों के लिए काम करेगा इरिवर्सीवल हो जाएगा ठीक है यह थिवराम है आपकी तो perimeter तो आपको मैंने बताई दिया इसके perimeter sum of all sides तो आई-स इसका भी perimeter हो जागा sum of all sides सबोजी यह यह है तो यह भी होगा और यह भी हो जागा तो इसका perimeter क्या हो जागा a plus a plus b ठीक है और इसको हम कैसे 2a plus b भी लिख सेकते हैं सिंपली ठीक है तो राइट एंगल ट्रेंगल का एरिया कैसे निकाल सकते हैं ठीक है ही तो इरिया निकालने के लिए भी हमारे पास बहुत से मैथाड़ है ठीक है तो मैं पहले तीसरा ट्रेंगल ले रहा हूं कौन सा equilateral triangle फिर हम discuss करेंगे area किस तरीके से निकालेंगे equilateral triangle ओके तो equilateral triangle है याने की all sides are equal equi मतलब equal all sides are equal then it is called equilateral triangle ABC ठीक है means AB is equal to BC is equal to AC all sides are equal it means abcj equilateral triangle how to find area of equilateral triangle तो इसका area निकालने के पास इसका area निकालने के लिए हमारे पास direct formula है root 3 by 4 into a square ठीक है यह आपका area equilateral triangle का ठीक है इसको आप easily निकाल भी सकते हो by using PGT ठीक है कैसे solve पर सकते हैं PGT से यह area कैसे calculate कर सकते हैं तो उसके लिए हमें क्या यह सारी side क्या equal है यानि यह हो जाएगी इसके लिए हम क्या करते हैं एक हाइट ड्रो करते हैं यानि कि 90 degree ठीक है तो 90 degree हमने ड्रो कर दिया अब यह हमारी क्या हो जाएगी बीसी बीडीसी ठीक है अब यह आपको क्या बन गए एक right angle triangle यह भी आपका एक right angle triangle तो राइट अंगल ट्रैंगल में हम PGT लगा सकते हैं PGT निकालने के बाद हम हाइट केल्कुलेट कर सकते हैं ठीक है तो एडिया क्या होता है हमारा एरिया ओफ एरिया ओफ राइट अंगल ट्रैंगल एक तो होता है हमारा half into base into height ठीक है कि कि किसी भी ट्रैंगल का आप निकाल सकते हाफ into base into height अगर उसके अंदर उसके पादा देता हम इसमें लगाएंगे PGT PGT से हमारा हाइपिटेणिस हो जागा हमारा है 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 एप दूटेणिस हो जाएगा हमारा a b का इसका है फिर हमारा base मैं ट्रैंगल ले रहा हूं इन ट्रैंगल A B D ठीक है A B D में Agd लगा है PGT थ्योर organ उके तो Daiquerница का स्कार यानि कि AP स्कार फिर Base यानि कि BD का स्कार प्रेज़ परपेंडिकलर यानि कि AD का स्कार तो AB हमारा क्या A है तो A स्कार BD हमारा क्या A by 2 है यानि कि A by 2 का कोल स्कार प्लस AD के हमार H है या नहीं कि H स्कार अब यह हो जगा आपका A स्कार is equal to A स्कार बाइ 2 का स्कार 4 प्लस H स्कार ठीक है क्योंकि हमें इस परमुले में हमें बेस तो पता है बाट हाइट निकालना है तो हाइट को नहीं रहें दो इस वाले को उधर ले जाओ तो A स्कार यह दर प्लस में धर आके क्या हो जागा माइनस A स्कार बाइ 4 is equal to H स्कार ठीक है अब इसका हम क्या लेंगे LCM लेंगे कुछ नहीं तो बन लगा दिया LCM लेंगे तो इसका क्या हुआ LCM हो जाएगा आपका 4 ठीक है तो 4 हों जा 4 4 इंटू A 4A स्कार माइनस 4 वन इंटू A स्कार यह नहीं कि A स्कार ठीक है is equal to H स्कार 4A स्कार में से A स्कार गया तो क्या बचा 3A स्कार आप उन में 4 is equal to H स्कार simply आप क्या करोगे इसको shift कर देए इस square root को इधर shift कर देंगा तो क्या होजागा यह एच is equal to root में 3A square by 4 अब three हमारा perfect square है नहीं तो फो रूट में रहेगा टू का तो बहार आ गया ठीक है और A square से root cancel हो जागा ठीक है तो हाइट हमारा आगा रूट 3 भाई 2 A अब क्या करें हम इसे फूट कर देंगे वैले ठिक है तो यह क्या हो जाएगा हमारा हाफ इन्टू बेस बेस क्या ऑइ बाइ टू है एब बाइ टू इंटू हाइट हम निकाल दिया है रूट 2 ऑन देखो क्या हो जाएगा आप सोरी बेस हमारा यह होगा अ तो बेस हमारा नॉट एबाई टू उाफ हम क्या लेते है हमारा हमेजा यह लेंगे और हाइट यह लेते हैं तो बेस हमारे यह होगा तो यह होगा 1 बाई टू इंटू A into root 3 बाई 2 A Agr सब्सक्राइब कर सकते हो यानि कि कोई चीज रटनी की जो नहीं होती है वैसे तो हम डारेक्ली एक्जाम में यह यूज करेंगे जोके मैं आपको बस करके बताया कि किस तरीके साम यह फॉर्मुला लाते हैं ओके इस एरिया ओफ ट्रैंगल केल्कुलेट करने का एक और तरीका मेफ़ा हुए बढान जारा को है उसको कैसे अप्लाइं करते हैं है किसी भी ट्रैंगल में अपका वैलीड होता है हर एक ट्रैंगल में चाया वो स्केलंड हो चाया वाइससे हो चाय स्वेस्ट हो राइंग्ल आंगल हो ठीक है चाहिए वो स्केलन ट्राइंगल हो स्केलन ट्राइंगल हो चाहिए वो आइसे लेस्ट ट्राइंगल हो चाहिए वो एक्विलेटर हो या फिर चाहिए वो राइट एंगल ट्राइंगल हो राइट एंगल ट्राइंगल यह हर एक ट्राइंगल में वैलिड होगा किस तरीके से नि सब्सक्राइब कोई भी सब्सक्राइब करते हैं सब्सक्राइब करते हैं जैसे पैरिमेटर क्या होता है वैसे हम इसको भी करेंगे लेकिन सैमी का मतलब होता है हाफ वो पूरा निकालके हम उसका हाफ कर देंगे तो क्या होगा एक प्लस प्लस सी अपॉन टू ठीक है इसके मैं कोशन करा हूँगा तो आपको और इसली समझा जाएंगे फिर भी मैं आपको एक्जामपल लेकर बताते हैं सब्सक्राइब कोई सा आपको एफ कर दो किया तो या नियुक्रण चीज़ोड तो या रूट अंडरू यूइस जो सेमी प्रीमिटर आपने निकाला हुआ है हम यहां बैल्याइग कि फिर एस माइना से ठीक है एस माइनस भी और यह जहागा समाइनस सी ओके तो यह इसका एडिया और यहारेक ट्र राउंड ट्रेपीजियम तो ट्रेपीजियम आपका कुछ इस तरीके से होता है ठीक है इट मिन्स ट्रेपेजियम जैसे एबी सीडी नेमिंग कर देते हैं वी और सी ठीक है यह आपको क्या होगा पैलर सथ होंगे मेंज दो साइड आपकी क्या होती है पैलर्स होती ए और टु साइड जैने कि ad और bc non-pillar side होती है ठीक है तो two pillar sides हो और non-pillar sides इस तरी के से बन रखी है तो वो क्या खेलाता आपका trapegy अट मिस्ट्रापेजी में आप ऐसे भी ट्रापेजी में होगा मिन्स यह दोना क्या एक दूसरे का कि यह जाएएं ठीक है और trapegium में हाइट हम क्या लाँगे यह तरीके से थिक्या हाइट हम यह कोडिक्ड़ा करते हैं अगर हम बेस ही मांने तो हाइट हमारा यह हो जाएगा और इस तरीके से यह हमारी हैट हो जाएगी है इस पैलें इसको मैं ले लेता हूँ यहां से यहां तक A और इसको यहां से यहां तक B तो इसका एरिया हम कैसे कल्कुलेट करेंगे area of trapezium area of trapezium is equal to area of trapezium होता है हमारा half into sum यानिकी add ठीक है addition sum का मतलब addition plus करना है sum of parallel sides parallel sides parallel का हम यह भी symbol लवाते हैं ठीक है यानिकी दो एक दूशे parallel parallel sides into height तो half into parallel side कौन कौन से आपकी a है a b है और c d है यानिकी a b plus c d into height h तो half into a b के a है c d के b है into height तो यह आपका होगय area of trapezium ठीक है नेक्स्ट circle circle में आपका क्या होता है center से आपका जो draw होता है वो radius इस center से भी draw कर लो वो सारे क्या होंगे हमारे radius ही होंगे ठीक है और इसमें सबसे longest code जो होती है longest code is equal to diameter ठीक है अब diameter क्या होती है जब हम दौनों radius को add कर देते हैं यानि इस radius को और इस radius को plus कर देते हैं तो यह हमारे diameter यानिकी 2r d diameter is equal to 2r ओके इसके लिए इसके लिए हम यूज़ करते है मिन्स अगर मुझे इस point से यहां से यहां तक इसका अगर पूरा length निकालना हो ठीक है न मिन्स distance निकालना हो यहां से यह तक length कि कितना है इसका तो हम इसलिए इस यूज़ करते है circumference ठीक है circumference of circle इसको हम लिखते है पाई डी ओके पाई डी की जगे आप क्या पूट कर सकते हो पाई इंटू आर और आप इसको टू पाई आर भी लिखते हो पाई की वैल्यू आपकी 22 बाई 7 या फिर 3.14 अगर question में बोला हो कि 3.14 यूज़ करना है तो आप 3.14 यूज़ करोगे अगर नहीं बोला है तो आप simply 22 बाई 7 यूज़ करोगे ठीक है तो यह हो गया circumference of circle या नहीं कि बाहरी हिस्सा का पुरा एमने length निकाल लिया circumference निकाल लिया नेक्स्ट अब इसका area कैसे निकालते हैं simply area is equal to pi r square ठीक है एरिया हो गया हमारा pi r square next अगर आपको बोल दिया जाए कि आप निकालो semi perimeter ठीक है semi perimeter यानि कि circumference बोला तो किस तरीके से निकालोगे ठीक है या perimeter बोल दिया है तो perimeter किस तरीके से निकालोगे है नि sum of all sides तो mistake क्या होती है कि हम सिर्फ हम क्या करते हैं 2 pi r है न तो 2 pi r divided by 2 कर देते हैं और simply बोल देते हैं कि इसका perimeter होगा हो सिर्फ pi r होगा ने तो यह क्या हो जाता है गलाद हमें क्या करना होता है perimeter में sum of the all side मतलब यह तो plus करना होता है साथ में यह जो आपका diameter वह भी plus करना होता है तो हाफ तो हुई गया आपका pi r ओके तो pi r का मतलब यहां से यहां तक कई वाले distance होगा प्लस d यानी की diameter यह ठीक है तो आप इस तरीके से लिख सकते हो pi r प्लस diameter होता है 2r और और comment भी ले सकते हो ठीक है या फिर आप ऐसी रहने दो ठीक है और comment लेगा तो pi plus 2 कोई benefit नहीं है आप इस तरीके से इसली कर सकते हो तो वीडियो अच्छी लगी तो like करें शेयर करें और subscribe जरूर कर लें ताकि अगर मैं ऐसी वीडियो डालू तो आपको notification मिल जाए तुर परिमीटर और इरिया 2D फिगर में बता दिया है कुछ ठीक है regular shapes तो आप perimeter का मतलब समझ गया होगे यह नि किसी भी एक regular figure का किसी भी regular perimeter निकाल सकते हो perimeter बता दिया है और इरिया बता दिया है मैंने हम ठीक है next में surface area और volumes related करेंगे जो कि three dimensional में आगी ठीक है और कुछ questions भी कंप्लेट हो जागा तीन से चार वीडियों में चार तीन से चार नहीं तो चार-पांच वीडियों में कंप्लेट हो जागा ठीक है तब तक के लिए थैंक यू